जय हिंद फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं अड्डा 24/7 IAS। सिद्धार्थ भैया के इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। एसपी हो तो ऐसा हो, IPS हो तो ऐसा हो, पुलिस अधीक्षक हो तो ऐसा हो, और यूपीएससी क्रैक करके अगर आपको समाज सेवा करनी है तो IPS Amit budania के बारे में आपको जानना होगा। आखिर ये इतना चर्चा में क्यों है, क्यों फैल रही है इनकी पॉजिटिविटी की न्यूज? न सिर्फ राजस्थान गवर्नमेंट बल्कि आ, महिला आयोग भी इनकी बहुत तारीफ कर रही है। हालांकि महिला आयोग बहुत कम पुलिस वालों की तारीफ करती है, लेकिन इनकी तारीफ बहुत कर रही है। ये मामला आपको पता है ये कौन सा कांड है? अगर आपको याद आ रहा हो तो मैं आपको अभी बता देता हूं ये कौन सा कांड है। ये वही कांड है जिसपे हमने एक सेशन लिया था, राजस्थान में महिला को निर्वस्त्र कर घुमाया गया। ये वही कांड है जो राजस्थान की एक ट्राइबल महिला को निर्वस्त्र कर घुमाया गया उसके अपने पति द्वारा। ये वही कांड है, जी हां। और उस कांड में इतनी आगे अब मामला बढ़ चुका है कि अब इस व्यक्ति को जो इन्वॉल्व था उसमें अब सजा हो चुकी है। सो इंसाफ, इंसाफ इन्होंने दिलाया अपना कर्तव्य पूरा करके, इंसाफ इन्होंने दिलाया अपनी ड्यूटी पूरा करके, न ही सिर्फ अपनी बल्कि आसपास के पुलिसकर्मियों को भी इस बात का एहसास दिलाया कि हम लोग क्या कर सकते हैं, क्या पावर है, और सही पावर को सही डायरेक्शन में इस्तेमाल करेंगे तो लोगों की सेवा होगी और लोग हम पे और भी भरोसा करेंगे। चलिए बताते हैं इसके बारे में आखिर पूरा मामला क्या है। सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की आप तैयारी कर रहे हो ना, और अगर इस वीडियो में वीडियो को देख के अगर जान आ जाए तो आप सिविल सर्विसेज की तैयारी में आपको मेंटोरशिप की जरूरत जरूर पड़ेगी। तो आइए, अगर आप कॉलेज में हैं, फुल टाइम तैयारी कर रहे हैं, जॉब के साथ तैयारी कर रहे हैं, तो कमेंट सेक्शन में जो गूगल फॉर्म है उसको फिल कर दीजिए। मुझे पता है आपको डायरेक्शन की जरूरत है, आपके पास सब कुछ है, मतलब कोर्सेज हैं, वीडियो लेक्चर्स है, किताबें हैं, नोट्स है, आपको क्या चाहिए? एक डायरेक्शन चाहिए, कोई बताने वाला हो, कोई ऊपर डांटने वाला हो। मैं हूं, मुझे मौका दीजिए। बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स मुझसे डेली बात करते हैं, अपना टाइम टेबल भेजते हैं, मैं उनको गाइड करता हूं। इसीलिए प्रीलिम्स में अब ज़्यादा टाइम नहीं है, सात आठ महीने बचे हैं, लग जाइए। कमेंट सेक्शन में जाके गूगल फॉर्म फिल करिए और टेलीग्राम मेरा लाइक जरूर कर लीजिएगा। चलिए, सलाह इनिशिएटिव का नाम है, one to one personal mentorship का जिक्र हो रहा है और ये हमारा रॉब 4.0 बैच है जिसके बारे में हम एंड में बात करेंगे। चलिए जिक्र करते हैं क्या हुआ। होता यह है कि एसपी amit budania साहब का हाल ही में ट्रांसफर होता है प्रतापगढ़। इससे पहले वो एएसपी रहते हैं, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। उनका प्रमोशन होके वो बन जाते हैं एसपी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। 2018 के IPS बैच के ऑफिसर हैं। जब इनका ट्रांसफर प्रतापगढ़ हुआ बतौर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस कप्तान साहब, तो उनके फोन पे एक अननोन फोन आता है। कहा जाता है कि भाई हमारे पास एक वीडियो है और वो वीडियो यही वीडियो था जो कि ये महिला को निर्वस्त्र किया गया। एसपी साहब ने जब उस वीडियो को देखा तो उनके पैरों तले जमीन खिसक गई, उनको इतना गुस्सा आया, लेकिन गुस्से का सही जगह इस्तेमाल किया। उन्होंने तुरंत एडीसी क्राइम, एडी लॉ एंड ऑर्डर को रिपोर्ट किया और वहां पे आ, मामले की पूरी बात हुई, लेकिन किसी को यह नहीं पता चल पा रहा था पुलिस विभाग में कि आखिर ये वीडियो है कहां का। इन्होंने अपने जितने भी आ, इनके कंट्रोल में थाने आते थे, एसएचओ थे, सबसे पूछा, लेकिन किसी को ये पता नहीं चल पा रहा था। लेकिन वीडियो के हालात से और जो आ, उसमें किरदार जो लोग थे आ, उसमें ये लग रहा था कि कहीं ना कहीं एक ट्राइबल आदिवासी जगह का ये वीडियो है। तो बेसिकली उन्होंने सर्च ऑपरेशन टीम बनाई और इन्होंने एक दृढ़ निश्चय किया कि आज ही रात में इन अपराधियों को ढूंढ के निकालेंगे। हुआ क्या, आपको तो पता ही था कि जब ये मामला, ये वीडियो इतना वायरल होने लगा था तो वायरल होने के बाद कई बार मतलब ये सीएम तक पहुंच गया। सीएम अशोक गहलोत जी ने भी ट्वीट किया, उसके बाद फिर जो एडीजी क्राइम थे, डीजी, उन्होंने भी इसको ट्वीट करके सारी सूचना दी। तो एसपी amit budania ने किया क्या, उन्होंने अपने एक एसएचओ को बोला कि आप जाओ और जब तक जब तक आरोपी और विक्टिम का पता नहीं लगेगा आप वापस नहीं आना है। इन्होंने काफी छानबीन की। छानबीन करने के बाद जो धरिया वाला एरिया है, धरियावाद या धरियावाड़ एरिया है, वो एक ट्राइबल आदिवासी एरिया है, वहां से थोड़ी देर में कुछ ऐसा खबर सुनने को आती है कि नहीं, यहीं पे है वो जो महिला है जिसके साथ ये अत्याचार हुआ, वो महिला मिली। और जब महिला मिली उसने अपने बारे में सब कुछ बताया। सब कुछ बताने के बाद फिर वो आरोपी मिले जिन्होंने महिला के साथ बदसलूकी की, बदतमीजी की और एक नग्न अवस्था में पूरे गांव में परेड कराया था। amit budania साहब ने लगभग रातों रात छह पुलिस टीम भेजी, चप्पे चप्पे पर पुलिस तैनात कर दी। सर्कल ऑफिसर्स जो लोग छुट्टी पे थे उनको वापस बुलाया गया। सर्कल ऑफिसर्स कुछ ऐसे थे जिनका ट्रांसफर हो गया था दूसरी जगह, उनको वापस बुलाया गया। और ये पावर देख रहे हैं किस कंस्ट्रक्टिव वे में यूज हो रही है, उनको वापस बुलाया गया। साथ ही में अपने अंडर छह एसएचओ, दो डीएसपी की टीम लगाई, रातों रात उनको ढूंढा और फिर जो अपराधी थे उनको पकड़ा। पहले तो तीन अपराधी जो हैं वो भागने की कोशिश कर रहे थे, जो मुख्य अपराधी थे वो भागने की कोशिश किए, लेकिन उनपे ले मुक्का, ले लाठी, ले लगा और टोटल मिला के मेरे ख्याल से आठ या ग्यारह एक्यूज जो हैं वो शामिल हुए हैं। जो महिला है वो बेचारी ये बताती है कि साहब जब ये मुझे निर्वस्त्र कर रहे थे तो आसपास के जो लोग थे वो हंस रहे थे, इनकी जो ननद थी वो भी हंस रही थी और आसपास के जो लोग हैं वो चुटकुलियां ले रहे थे। और बाद में ये हुआ कि लड़की की जो फूफा जी आए, किसी तरीके से ढूंढ के सबको डांटा, भगाया और बस लड़की के ऊपर वो वस्त्र डाले, उनको ढका और वो अपने उनको मायके ले गई। ये मामला था दोस्तों, अगर हम कह सकते हैं लड़की ने एक शादी की थी इस इस आदमी से, लेकिन उसके बाद ये रहना पसंद नहीं करती थी, कुछ इशू था, उसके बाद फिर वो किसी दूसरे लड़के के साथ रह रही थी, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की बात की जाती है। लेकिन वो बात सारी सब कुछ ठीक है। कहा यह जा रहा है भाई मणिपुर जैसा हादसा यहां पर हुआ, कहा यह जा रहा है क्या ट्राइबल वुमेन्स की या ट्राइबल महिलाओं की क्या कोई इज्जत नहीं है या फिर महिलाओं की इज्जत नहीं है? हम क्यों सबसे पहले आ, वुमेन को एज ए बायोलॉजिकल जेंडर हम नीचे रखते हैं, उसको तो सबसे ऊपर रखना चाहिए, है ना। वो आदिवासी है, वो मणिपुरी है, वो बिहारी है, वो आ, काम करती है, वो इसकी बेटी है, वो इसकी बहू है। अरे भाई, वो औरत है, वो महिला है, वो नारी है, वो शक्ति है। आपको ये ध्यान देना चाहिए, उसकी गरिमा है, उसकी डिग्निटी है। आपको ये ध्यान देना चाहिए पहले, चाहे वो हस्बैंड वाइफ का मामला हो, चाहे वो एक सामूहिक पब्लिक एट लार्ज का मामला हो, पारिवारिक मुद्दा हो या फिर सामाजिक मुद्दा, कोई भी मुद्दा हो, आप महिला की इज्जत के साथ खिलवाड़ करने का आपको अधिकार नहीं है, किसी को भी नहीं रहा। जब दुर्योधन को नहीं था तो फिर आप क्या चीज हो। बहुत ही अच्छा काम किया है एसपी budania साहब ने, मजा आ गया है। और आ, साथ ही साथ आप देख सकते हैं प्रतापगढ़ डिस्ट्रिक्ट से जो वीडियो वायरल हुआ था, जहां पे director general of police instructed ADG crime को, फिर एडीजी क्राइम से बात हुई तो फिर एसपी amit budania ने काफी ज्यादा इस पे एक्शन लिया है। अप्रिशिएट करते हैं, तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं हम लोग एसपी budania साहब का कि अगर वो नहीं होते तो शायद ये मामला और डिले चला जाता, क्योंकि जो एसएचओ लोग थे शायद उनको पता ही नहीं चल रहा था। पुलिस डिपार्टमेंट में काम इतना ज्यादा है कि कौन वायरल वीडियो देखने हैं, लेकिन कुछ अच्छे सोर्सेज हैं जो कि डायरेक्टली उन्होंने पुलिस डिपार्टमेंट को बताया। अशोक गहलोत ने भी ट्वीट किया था और ये महिला आयोग की वहां की अध्यक्ष हैं, उन्होंने भी बहुत तारीफ की है पुलिस डिपार्टमेंट की, आ, शुक्रिया अदा किया है। अब जो महिला है उसको काउंसिल, उसकी काउंसलिंग कराई जा रही है। ठीक है महिला, ये हैं वो लोग जो कि बेटा भाग रहे थे और लपेटे में लिए गए। काफी आप देख सकते हैं व्हील चेयर पे हैं। तो बेसिकली क्या है यार, देखिए शिक्षा की बहुत जरूरत है, एडुकेशन की बहुत जरूरत है, महिलाओं की इज्जत करने की बहुत जरूरत है, ये सिखाना चाहिए, और सेक्स एजुकेशन की बहुत जरूरत है। ये तीन चीज जो है वो हमें ग्राउंड लेवल से स्टार्ट करनी होगी, चाहे कोई भी स्कूल कॉलेज हो, वो भविष्य में जाके उनके बच्चे, उनके परिवार के सदस्य ऐसा न करें। आप अग्री करते हैं तो कमेंट करके जरूर बताइएगा what do you think on this matter, because this is a matter of our women, prestige and नारी शक्ति। ये एक प्रीलिम्स का क्वेश्चन है, मैंने आपके लिए बना के रखा है। ये पेलोड आदित्य वन है, उसकी कैपेबिलिटी है। सूर्ययान आपको पता होगा, सूरज पे जो ऐसे राउंड करने गया है भाई, आ, सूरज की आ, सारी इंफॉर्मेशन डिटेल्स लेने। सूर्ययान के बारे में हमने आदित्य एल वन के बारे में बहुत कुछ कवर किया है। तो उस पर जो पेलोड है उसका क्या फंक्शन से कैपेसिटी है, उसको आपको मैच द फॉलोइंग करना है। ये आप देख लीजिए अच्छे से, ठीक है। इसका सही आंसर जो है वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे दूंगा, जो कि आपको वहां पे मिल जाएगा। तो आपको इससे क्या करना है, लाइक सब्सक्राइब तो करना ही है, कमेंट सेक्शन में जो गूगल फॉर्म उसको फिल करना है, टेलीग्राम उसको फॉलो करना है, सही जवाब इसका वहां मिलेगा। चलते हैं last but not the least, civil services के एग्जामिनेशन में यार आपको ऐसी बैच की आवश्यकता थी ना, आपको ऐसा बैच चाहिए था जिसमें प्रीलिम्स, मेन, सी सैट, दो साल की वैलिडिटी, प्रिंटेड बुक्स और तमाम चीजें मिलें।
ये वही सारे बैचेस हैं। आप अपना भाषा चुन लीजिए। अगर आप बाइलिंगुअल हैं तो रॉब 4.0, अगर आप हिंदी माध्यम से हैं तो परिणाम, इंग्लिश माध्यम से हैं तो इंग्लिश। सारे ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हैं। आपको बस इस नंबर पे कॉल करना है। ये जो नंबर है 08035358472, और आपको कहना है कि मुझे सिद्धार्थ भैया से बात करनी है, मजा आ गया उनका सेशन देख के, और कुछ करना है देश के लिए, लोगों के लिए, महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए और इंडिया के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।